जैसे कि आप जानते ही हैं यह है उस तरह की बाते जहां पर मैं इस तरह की नहीं उस तरह की बात करता हूं और आज के एपिसोड में हम स्पेसिफिकली बात करेंगे about dating tips to not take from a very specific singer जिन्होंने सावन में आग लगा दी क्यार को कुट्ता बोल दिया और कुछ सालों पहले उन्होंने जबरन ले ली थी किसी की पप्पी यानी dating tips to not take from माईका पाजी माईका लाल पाजी को हर कोई जानता है इनकी सबसे बड़ी पहचान है इनकी यूनीक आवास style भी काफी यूनीक रहा है हमेशा से और देखा जाए तो पैसों की भी कुछ खास कमी है नहीं अब अगर उपरी परत से देखा जाए तो माईका लाल पाजी में वो सारे के सारे गुण हैं जिससे एक लड़की पढ़ जाए अब अगर शादी अरेंज करानी पड़ जाए तो तुम लोगों को पता ही है कि डेटिंग लाइफ की साइकल की चेन उतर चुकी है और इसी के चलते मैं मिंका पाजी की लाइफ से जो जो डेटिंग टिप तुम्हारे को नहीं लेने हैं वो ढूंड के लाया हूँ इस वाले एपिसोड में अब यू तो मैं मिंका पाजी को बेस्ट अफ लग बोलूँ हो फॉर हिस स्वेंबर बट अध सेम टाइम हम ये भी नहीं इग्नोर कर सकते कि मिकैनिकल इंजीनियरिंग के लंफट लॉंडो की तरह इनको भी अपनी मैरेज अरेंज करानी पड़ रही है तो प अधर बयानक शाम जरूर याद होगी जब मिंका पाजी अपने बड़े बैश से निकले मिंका पाजी को लगा आज मेरा बड़िया बड़े बैश हो गया चिक्के मैंने शराब पी ली है अब मेरेको अपने आपको एक बड़े गिफ्ट देना है तो उन्होंने आप देखना अताफ अपनी मुंडी घुमाई राखी साथ उनको देखिए उनको देमारी एक गाड़ी की तरह उनके मूँ पे एक पपी और अब जैसे कि आप लोग निंका पाजी को जानते ही हूँ ये सब उन्होंने किया और उसके बाद राइट फुली सो जो भवाल के गंडे गाडे राखी साथ ने वो आज तक लोग नहीं भूले और अपनी टी-शर्ट को अपनी बुशट को गंदा देखकर अपने मुपे केक पुता हुआ देखके और अपने जेल से भरे हुए तीन चार कटोरी वो जेल लगाते थे अपने बालों पे चैसे तुम्हें याद होगा उनके उपर केक लगा हुआ देखके मिका जी का खुम तो मिका जी ने यह होने के बाद अपना पूरा साड़े सतना ग्राम का छोटा सा थिमाग लडाया और इंसेट ऑफ टेलिंग राखी की तुमने बहुत गलत किया तुम पार्टी से निकल जाओ नई इन्होंने क्या किया इन्होंने सोचा अब तो मेरे मूँ पे केक लगाया अब मैं इसके मूँ पे फूक लगाऊँगा और जाक उनके मूँ पाख ले पप्पी ले ली विदावट एनी कंसेंट अब ऑफकोर्स यह बात बहुत ही जाहिल और गवारो वाली है क्योंकि अगर ऐसा चलता रहा तो भया हर चीज के प्रोटेस्ट में बंदा पपी ले ले चला फिर रफा-दफा हुआ मामला लेकिन जो होना चाहिए था वो राइट फुली सो हुआ उनके साथ तो मेरा उस तरह के भाईयों सारे लॉंडो कान खोल के अपनी सारी सेंसिस खोल के सुन लो अगर तुमार को कभी भी जिन्दगी में लड़की बटानी है रिस्पेक्ट लाल अलग से करेगी सालो तुम अभी तो नॉन टैक्सेबल सेलरी ब्रैकेट में हो तो पपी वपी तो बहुत दूर की बात होगा ही हाथ भी पकड़ने से पहले तो डेटिंग टिप नंबर टू जो तुमने मिंका पाजी से नहीं लेनी है वो है चोरी के ऊपर से सीना जोरी कभी नहीं करनी बेटा अब बहुत सारे केसिस में यह होता है जब तुम एक बंदी को पटाना चा रहे होते हो उसको लाइक करते हो और तुम दोनों फ्रेंड्स होते हो पर तुम उसको आगे लेके जाना चाते हो फ्रेंड्शिप को तो हो जाते है तुमारे बीच में भेंस पीचे उपर नीचे कोई है ही नहीं और फिर अपनी छाती चौड़ी करे खड़े हो जाओ अपना खोकले इगो को दिखाने के लिए मुपे केक लगा के गले लगाया मुझको मेरी ही पार्टी में क्यों उक्साया मुझको ये भगवान थोड़ी यादास्ट ऐसी टाइप की लेले मेरी अब अगर इस गानों के बोल तुम आगे पड़ोगे तो तुम ये बोलोगे कि शान भाई गलती तो मिंका पाजी के इसाब से दोनों की थी क्योंकि राखी ने पहले मिंका पाजी के कभी इस गाल पे कभी उस गाल पे पपी करी थी पर मेरे भाईयों यहाँ पर ध्यान देने वाली बात ये है कि गाल पे और होटों में चाहे आदे इन से भी कम का फरक हो लेकिन intention जो होती है एक लड़की अगर तुम्हारे को वो गाल पे पपी दे रही है या फिर होटों पे दे रही है तो तुम्हारे में अपनी बुद्धी करके उस situation को और ज़्यादा खराब कर दो और खुद ज़्यादा बुरे बन जाओ उस गलती में और परसनल एक्स्पीरेंस से यह बता रहा हूँ तो डेटिंग का तीसरा दस्तावेश जो तुमने मिंका पानी से बिल्कुल नहीं लेना है वो है आई कॉन्टैक्ट भी जरूरी है अब एक काम करो कोई भी पुरानी नई या फिर यह जो पिशाची रील मेकर्स हैं डेटिंग टिप्स के रील मेकर्स हैं वो वीडियो कर तुमने नहीं देखिया तो मैंने लास्ट वीडियो उसकी डाली हुए जाके वो देख लेना इन लोगों के हिसाब से भी डेटिंग का ये चीज़ जरूरी भी है, आई कॉंटाक्ट काफी जरूरी है और जब तुम एक आई कॉन्टाक्ट मेंटेन कर सकते हो throughout your interview या फिर किसी और से बात करते होए तो फिर जिसको तुम अपनी प्रेमी का बनाना चाते हो उससे आई कॉंटाक्ट क्यों नहीं कर पाते यहां पे नौकरी वौकरी नहीं, यहां तो पलंग तोड मेटिंग डाव उपे लगी है भाई, और यह exact बात आय कॉंटक्ट वाली मिंका पाजी बिल्कूल भी समझते ही नहीं, जब देखो अंदर बाहर उपर नीचे सुबा शाम गौगिल ही गौगिल लगाए गूमते है भाई सब, प इस टाइल दबा के मारो लेकिन यह तुम सिलेब्रिटी मत समझो अपने आपको और यह मौलों में घूमते हों अंदर जाते हों मेट्रो स्टेशन के मेट्रों के अंदर भाया यह गौगिल उतारों में पता ही ना चले तुम्हें लड़की तुम्हार को भाव दे रही है कि मर यह जरूर पता लग जाए लड़की कोई इसे मोतिया बिन तो नहीं है तो डेटिंग टिप टू नॉट टेक फ्रम मिंका पाजी नंबर फोर है अपनी बक्चोदिया कम कर दो लॉंड को जरह से पैसे क्या मिल जाए जरह से पौपुलर क्या हो जाए जरह सा भाव क्या मिल जाए कॉलेज में तो यह इतने से टटे इतने भारी हो जाते हूं अब मिंका बाजी या केस भी कुछ ऐसा ही है हवा में उड़ने का बट थोड़ा लिटरल हो जाता है मीनिंग दोनों हवा में उड़ने का और हवा बाजी करने का क्योंकि कुछ टाइम पहले तुम्हें याद होगा इन्होंने पूरी की पूरी फ्लाइट बुक करा ली थी अप पपी वाली चीजों पर अपनी पुरानी गलतियों पर इसलिए न मैंने पूरी पूरी फ्लाइटी पूरी बुक करा मारी और यह देखो मिंका बाजी कितने बोले हैं कि सब को ऐसा कुछ ना कुछ करना चाहिए और इसी के तहत इसी के चलते इसी मिंका बाजी की अरजी के च सिर्फ हम लोग ही है यह पूरा खाली है यह देखके शान पाजी के बच्चे भी बोलोगे पापा क्या मजा कर रहे हो यार वो तो कोई आया नहीं वरना आपको कोई बारी थोड़ी मिलती अपनी बारी की नितजार करते रहते आप तो और अगर तुम लड़की पटाने की कोश लड़कियों को जादा इंप्रेस कर पाऊंगे जरूरत नहीं है कि हर बार ही बहुत पॉम्पस अक्ट करा जाए और अगर बात करी जाए लड़ाई जगड़े की तो मिंका पाजी वहां भी पीछे नहीं है जादा एक याद है तुम्हार को क्लिप आई थी वहां पे कोई श और अकर तुमने वह गाना नहीं सुना तो मैं तुम्हार को उसके तीन बहुत असेंशियल फांडेशनल बोल बताए तो वह है कुत्ता कुत्ता वैसे देखा जाए तो इस बंदे को कुछ कहने के लिए मेर पास भी है इस काम के लिए तो वक्ती वक्त है तो भीया जाते जात वह जस्टिफाई करती फिरेगी तो अगर तुम्हारे में गुस्सा है आक रोश है तो उसको अच्छी जगा चैनलाइज करो उसको प्रोडक्टिव बनाओ उसको एक अच्छी डायरेक्शन दो और फिर देखो लड़गिया तुम्हारे सामने क्या है मेरा नमबर देलो मेरा लाइक शेर करना और यार प्लीज सत्तर हजार अब जादा दूर नहीं है दिल्ली दूर नहीं है सब्सक्राइब दबाओ हम मिलेंगे अगले हफते कॉमेंट करते ना तुम्हारे को डेटिंग टिप्स वाला अगर एक और एपिसोड देखना है तो किस नायाब बराणी से हम कोड़ा वो कॉंट्रोवर्शियल बंदा हो तो जादा मजा आता है तब तक के लिए नेक्स्ट एपिसोड मिलते हैं मामा मिया लाजानिया पपी